नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सीएनबीसी आवाज पर। मंगलवार का सत्र और आज हल्की बढ़त पर कारोबार देखने को मिला है। करीब करीब 25 पॉइंट ऊपर आपको निफ्टी दिखाई देगा। निफ्टी बैंक हालांकि अभी भी 100 पॉइंट के नुकसान के साथ कारोबार कर रहा है। 46,324 तक टूटे थे हम, वहां से कुछ रिट्रेस हुए, लेकिन अभी भी नेगेटिव टेरिटरी में इतनी ज़्यादा रिकवरी नहीं देखने को मिली है जितनी शायद आ सकती थी। मिड कैप्स थोड़े से फॉर्म में है, 138 अंकों की बढ़त यहाँ पर देखने को मिली है। हल्की खरीदारी और खरीदारी में इनफैक्ट आज रियल एस्टेट रेलवे कंपनियों का बड़ा हाथ है, तो वो एक पॉकेट है जहाँ पर स्ट्रेंथ बनती दिखाई दी है। एडवांस डिक्लाइन रेशियो फिर से ऊपरी लेवल से कुछ दायरा कम होता हुआ दिखाई दिया है। सुबह में गैप काफ़ी वाइड था गेनर्स और लूजर्स के बीच, लेकिन अब वो काफ़ी काफ़ी नैरो हो चला है। कहाँ से ट्रेड्स तेजी के बन रहे हैं, कहाँ पर मुनाफा वसूली हावी है आज? बैंकों का साथ नहीं है। आईसीआईसीआई एक्सिस में हम देख रहे हैं दबाव, बजाज फाइनेंस भी आज थोड़ा सा दबाव में और रिलायंस इंडस्ट्रीज भी थोड़े से बैकफुट पर ट्रेड कर रहा है। लेकिन आज टेक्नोलॉजी में टीसीएस का साथ मिला है, कैपिटल गुड्स में एलएनटी, भारती एयरटेल और आईटीसी ये दूसरे काउंटर्स हैं जो दरअसल तेजी में हैं आज, इसीलिए हल्की पॉजिटिव टेरिटरी में मार्केट ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। कुल मिलाकर ऐसे कुछ बहुत बड़े गेन्स नहीं देखने को मिले हैं। एक पॉकेट है जहां पर थोड़ा सा इंटरेस्ट बन रहा है और बढ़ रहा है, वो इंश्योरेंस कंपनियां, वो आपके सामने रख देंगे trades. HDFC life, ICICI Lombard, ICICI Prudential, ये कुछ स्टॉक्स हैं इंश्योरेंस साइड पे जहां पर हमने देखा है कंसिस्टेंसी देखने को मिली है तेजी की। अब ऐसे में आपने क्या ट्रेड लेना है, किस तरह के स्टॉक्स हमारे जानकार दरअसल फोकस में रख रहे हैं और खासतर कल के दिन इन्होंने किस तरह के रिटर्न्स बनाए, या आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा। तो तीनों की शुरुआत हल्की पॉजिटिव में हुई थी, लेकिन हल्के नेगेटिव में दिन छोड़ा, कंसिडरिंग कल ऊपरी लेवल से मार्केट में भी दबाव बना। लीस्ट नेगेटिव रिटर्न्स रुचित के हैं -0.26, उसके बाद -0.71% के रिटर्न्स पर शिल्पा है, 1 से 1.5% की गिरावट हरीश के पोर्टफोलियो में बनी है। आज पहले मार्केट को ये पढ़ कैसे रहे हैं? एक मामूली पुल बैक, लेकिन बैंक अभी भी ड्रैग कर रहे हैं। रुचित, अप्रोच क्या होगी, इंडेक्स क्या इशारा कर रहा है?
Very good morning Harshada ji. Harshada ji, हमें लग रहा है कि इंडेक्स में तो कुछ बड़ी मूव एक्सपेक्टेड नहीं है, एक रेंज बाउंड मूव रह सकता है, क्योंकि अगर आप ऑप्शंस के डेटा देखेंगे तो जहाँ पे 22,000 के पुट ऑप्शंस में सिग्निफिकेंट राइटिंग हुई है, सिमिलरली 22,200 और 22,300 के कॉल में भी बहुत अच्छा ओपन इंटरेस्ट बिल्टअप हुआ है। ये थर्सडे की जो एक्सपायरी है उस पर सो क्लियर इंडिकेट कर रहा है कि जो ऑप्शन राइटर्स है वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मार्केट इसी 200-250 पॉइंट के दायरे में रहेगा और इसीलिए हम कुछ सिग्निफिकेंट मूव इंडेक्स पे एक्सपेक्ट नहीं कर रहे। स्टॉक स्पेसिफिक मूव्स आपको दोनों साइड के दोनों तरफा के मूव्स मिलेंगे, तो डिपेंडिंग आप कहाँ पे स्टॉक को कैच करते हैं अपॉर्चुनिटीज वहीं पे ढूंढनी रहेगी।
और स्टॉक स्पेसिफिक्स पर ज्यादा फोकस करें, इंडेक्स पर नहीं। तो निफ्टी बैंक की तरफ से भी यही इशारा है क्या आप शिल्पा?
जी बिल्कुल, अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे 46,000 पे डेफिनेटली सपोर्ट है, जब तक ये होल्ड कर रहा है तब तक हम लोग यहाँ पे बहुत ज्यादा नेगेटिव नहीं एक्सपेक्ट कर सकते। बट यस, मुझे लगता है म्यूटेड एक्सपायरी जैसा एक शायद आपका दिन जाए आज, और इस मोमेंटम आपको शायद एक दो सेशंस के लिए और मिले।
थोड़ा सा फीका दिन रह सकता है, स्पेशली अगर आप इंडेक्स ट्रेडर है, वरना स्टॉक स्पेसिफिक काफी ट्रेड्स के मौके मिलेंगे। अब ट्रेड्स लेना शुरू करेंगे, लेकिन दो ट्रेड्स आपको आइडेंटिफाई जो हमारे जानकारों ने करके दिए थे वो दिखा देते हैं, जो टॉप ट्रेडेड काउंटर्स हैं। शिल्पा ने कल LIC housing finance में करीब 1% तक के रिटर्न बनाए, लेकिन अभी अभी मैं जिक्र कर रही थी इंश्योरेंस कंपनियों का, उसी पर दाव खेला था कल दरअसल रुचित ने, वहां पर इनके 3% तक के रिटर्न्स बनते दिखाई दिए हैं। चलिए एक एक करके सभी के ट्रेड्स लेंगे। हरीश भी हमारे साथ है, लेकिन हरीश आपको फोन लाइन से, आज हमारे साथ फोन लाइन से जुड़ रहे हैं। शिल्पा, मैं पहले आपके ट्रेड्स देखना चाहूंगी। LIC housing कल आपने 1% के रिटर्न्स बनाए, अभी भी होल्ड कर रही हैं। आपने कल GAIL, GMR airport, HPCL, city union सब में या तो प्रॉफिट बुक किया है या फिर एग्जिट हुआ है। एक HPCL में स्टॉप लॉस जरूर ट्रिगर हुआ। आज का नया ट्रेड क्या रहेगा?
यहाँ पे मुझे लगता है आज के दिन में थोड़ा मेटल्स में एक टर्न अराउंड है, तो मुझे टाटा स्टील यहाँ पे बाय करने के लिए मैं यहाँ पे रेकमेंड करूंगी। और 143.5 पे भी ट्रेड कर रहा है, तो आप इसमें पार्टिसिपेट कीजिए। टारगेट्स जो रहेंगे वो 154 एंड 159।
154, 159 के टारगेट के लिए एक मौका टाटा स्टील में तेजी की तरफ यहां पर कारोबार करना है। 137 तक का स्टॉप लॉस जरूर लगाइएगा। पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से लगातार दबाव में था, आज थोड़ी सी हरकत आती हुई दिखाई दे रही है टाटा स्टील में। रुचित का पोर्टफोलियो आपकी स्क्रीन पर लेकर आते हैं। रुचित ने ICICI Lombard में आज 1700 के लेवल्स पर प्रॉफिट बांध लिया है। इनका टारगेट वैसे 1750 था और ये होल्ड कर रहे हैं पेट्रोनेट और पावर ग्रिड को। पहले तो ICICI Lombard considering आज तेजी वैसे कायम है। रुचित, हमारे दर्शकों के पास अगर ये ट्रेड है तो क्या 1750 तक रुके?
यस, I think अगर पोजिशनल ट्रेडर्स है तो डेफिनेटली रोक सकते हैं। मैंने कल ये ब्रेकआउट को थोड़ा सा प्रीएम्प्ट किया था, क्योंकि आप देखेंगे तो लास्ट 10 दिन में स्टॉक एक काफी नैरो रेंज में ट्रेड कर रहा था। बट अच्छी बात ये थी कि मार्केट में थोड़े बहुत अगर प्रॉफिट बुकिंग या करेक्शन भी आ रहे थे तो ये स्टॉक करेक्ट नहीं हो रहा था। सो I think वो ब्रेकआउट आज आया है स्टॉक में, तो अगर पोजिशनल ट्रेडर्स है तो एक trailing stop loss method use करके ये ट्रेंड को राइड कर सकते हैं।
ओके, तो ये ट्रेंड को राइड करिए अगर आप पोजिशनल ट्रेडर हैं। ICICI Lombard वैसे 30 रुपए की दूरी है जो रुचित ने वैसे टारगेट दिया था 1750 का, आपके पास है तो स्टॉप लॉस ट्रेल करेंगे और आप इसे कैरी करेंगे। रुचित, आज का नया ट्रेड क्या है?
आज के नए ट्रेड में मैं भारती एयरटेल में खरीदारी की सलाह दूंगा। रिसेंट स्टॉक में करेक्शन आया और स्टॉक अपने 89 EMA के आसपास ट्रेड कर रहा है। आवरली चार्ट पे RSI ने भी ओवरसोल्ड रीडिंग से पॉजिटिव क्रॉसओवर दिया है। सो I think यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो काफी फेवरेबल है कॉन्ट्रैक्ट रेट्स लेने के लिए। तो 1120 के आसपास करंट लेवल्स पे खरीदारी करें, 1090 के स्टॉप लॉस और 1180 के टारगेट स्टॉक में एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
1180 तक के टारगेट्स आप लेकर चलेंगे। 1090 आपके लिए स्टॉप लॉस का काम करेगा। ये है भारती एयरटेल, जिसमें एक टर्न अराउंड देखने को मिल रहा है, तेजी वाला ट्रेड ये साबित हो रहा है। चलिए अब हरीश से जान लेते हैं कि वो क्या ट्रेड जोड़ेंगे। वैसे हरीश का पोर्टफोलियो अगर आप देखें, एस्कॉर्ट्स कुबोटा वो सेल वाला ट्रेड अभी भी ये होल्ड कर रहे हैं। साथ ही साथ इन्होंने कोल इंडिया पर बाय दिया था, ये अभी भी होल्ड कर रहे हैं। आज सुबह में डिक्सन जो बाय साइड का ट्रेड था वहां पर स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ, इसीलिए हमने देखा है दबाव बनता दिखाई दिया है इनके पोर्टफोलियो में। बताइए आज नया क्या जोड़ेंगे?
गुड मॉर्निंग हर्षिता जी। आज मेरा एक बाई कॉल की रहेगा और मुझे लग रहा है कि HAL Hindustan aeronautical limited एक लंबा रेंज के बाद, कंसोलिडेशन के बाद बाहर निकल रहा है, तो मुझे लग रहा है कि करंट लेवल से बाई करना चाहिए। मुझे लग रहा है कि 3350 का ऊपर के अपसाइड भी टारगेट्स हो सकते हैं और स्टॉप लॉस रहेगा 2990 का।
तो मैं 3350 पहला टारगेट रखूं
यस,
और स्टॉप लॉस क्या होगा? 2990, 2990।
बिल्कुल।
ओके, 2990 के लिए एक अपॉर्चुनिटी यहाँ पर आपकी है, तेजी में आप हैल को जोड़ रहे हैं। शिल्पा, आप ऐसे एक और ट्रेड जोड़ सकती हैं, इस समय जोड़ेंगी या फिर दोपहर का इंतजार होगा?
हर्षदा जी, मैं थोड़ा वेट करूंगी, then I give.
Okay, तो कुछ इंतजार के बाद अगला ट्रेड आएगा। ठीक है, तो हमारे जानकारों ने अपने ट्रेड्स सामने पेश कर दिए हैं, इसका एक रिकैप करेंगे, लेकिन लेकर आते हैं दीपक फर्टिलाइजर का शेयर स्क्रीन पर। आपको याद होगा पिछले हफ्ते ही हम बात कर रहे थे कि और उस दिन स्टॉक में जोरदार तेजी देखने को मिली थी। कंपनी ने नॉर्वे की oil and gas company Equinor के साथ एक 15 साल का एक लॉन्ग टर्म अग्रीमेंट साइन किया है। इस लॉन्ग टर्म अग्रीमेंट के तहत 0.65 मिलियन टन LNG सालाना एक्विनोर दीपक को सप्लाई करेगा। इसके क्या फायदे रहेंगे, मुझे याद है एग्जैक्टली वो प्रेस रिलीज कहा था कि इनकी अमोनिया की वैल्यू चेन के लिए एक फायदेमंद डील है। हमारे साथ कंपनी के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर शैलेश मेहता जुड़ रहे हैं। मेहता जी, पहले तो इस डील के अगर कॉन्टूर समझा सके, ये 15 साल का अग्रीमेंट है as far as I remember 2026 से शुरू होगा। किस तरह की ये वैल्यू चेन को ऐड करने वाला है सर, अगर ये हमें समझा सकिए, कितनी इंपॉर्टेंट है आपके लिए?
तो मैं बता दूं, आपकी बात ठीक है कि ये 15 साल का हमने टाई अप किया है इक्विनोर के साथ। इक्विनोर नॉर्वेजियन की ग्लोबल जायंट है और पिछले 50 साल से ऑयल एंड गैस सेक्टर में है और 30 कंट्रीज में ऑपरेट करती है और करीबन 75 बिलियन का मार्केट कैप है। तो सॉलिड कंपनी है, सॉलिड सोर्स है। और ये जो हमने टाई अप किया है वो बड़ा अट्रैक्टिव फॉर्मूला बेस्ड टाई अप है, तो जिससे क्या होगा कि आजकल के जो भी कॉन्ट्रैक्ट हुए हैं, हमारे हिसाब से this is one of the most attractive. और हमने जो टाई अप किया क्वांटिटी, उसमें थोड़ी एडिशनल क्वांटिटी भी है, तो जिससे हमें हेल्प मिलेगी। अगर हमारी कैप्टिव रिक्वायरमेंट बढ़े मिल जाएगी, और अगर नहीं है तो ट्रेडिंग के लिए भी it will be a good entry for us. तो this is the background. अब जो वैल्यू चेन की बात की है, जैसे आपको पता होगा कि हमने पिछले साल ही we have commissioned our global scale ammonia plant. तो अब वो अच्छा चल रहा है, अच्छा स्टेबलाइज हो गया है, गारंटी टेस्ट रन भी हो गई है, तो उससे कैपेसिटी और एफिशिएंसी भी अच्छी तरह से एस्टेब्लिश हो गई है। तो अब ये LNG contract will give us a whole value chain. LNG से अमोनिया, अमोनिया से बिल्डिंग ब्लॉक नाइट्रिक एसिड, और नाइट्रिक एसिड से फिर fertilizer business, mining chemical business और इंडस्ट्रियल केमिकल बिजनेस।
ओके।
तो पूरी की पूरी वैल्यू चेन स्टेबलाइज हो जाएगी, वॉलेटिलिटी कम हो जाएगी, और ये वैल्यू चेन से मार्जिन्स भी अच्छे रहेंगे, क्योंकि जो पहले देखने में आया था कि अमोनिया में वॉलेटिलिटी जो रहती है, वो अब पूरी की पूरी we will be having in our group, तो वो अच्छा रहेगा as a solid value chain basis.
Okay Mehta साहब, मैं आपसे एक चीज पहले समझना चाह रही हूं कि आपकी इस समय ये जो प्लांट आपने सेटअप किया है उसकी कैपेसिटी कितनी है, कितनी एलएनजी सालाना तौर पर आप इस्तेमाल करेंगे अमोनिया? अगर इस समय आपको वो सप्लाई मिल रहा होता 0.65 मिलियन टन पर एनम का, उसमें से कितनी इस्तेमाल होती और क्या कुछ वाकई में बचेगी बाहर बेचने के लिए?
जरूर। तो आज के दिन मेरे हिसाब से 80-85% हम खुद कंज्यूम कर सकते हैं, और थोड़ी बहुत क्योंकि हमने जो प्लांट सेटअप किया है, 500,000 टन ऑफ अमोनिया का प्लांट सेटअप किया है, और पूरा का पूरा डाउनस्ट्रीम तो रेडी है पिछले 40 सालों से, क्योंकि पहले हम अमोनिया इंपोर्ट करते थे और आज हम अपने खुद के प्लांट से ले लेंगे, तो majority will be captive use.
ठीक है। जी हाँ जी।
अब आने वाले समय में हमने दो और प्रोजेक्ट ऑनगोइंग है, एक हमारा अमोनियम नाइट्रेट प्रोजेक्ट जो आ रहा है और एक है एडिशनल नाइट्रिक एसिड प्रोजेक्ट।
जी।
तो दोनों में अमोनिया की जरूरत रहेगी और उस हिसाब से एलएनजी की भी जरूरत रहेगी। तो it will be a good captive support for all our downstream chemicals and fertilizers.
Okay, आपने एक चीज कहा यहाँ पर आपके मार्जिन्स में भी सुधार होगा। इस समय आप जब अमोनिया बाहर से मंगा रहे थे या फिर किसी और से एलएनजी खरीद रहे थे अमोनिया बनाने के लिए, क्या कॉस्ट दे रहे थे और यहाँ पर फिर मार्जिनली कितना इम्पैक्ट आपके फेवर में आएगा इस पर्टिकुलर करार के बाद?
तो ये जो LNG का कॉन्ट्रैक्ट है, it is going to kick in in May 2026, तो थोड़ा अभी 1-2 साल की गैप है, मगर we are expecting कि it's a very good contract, attractive contract.
राइट।
तो आज के हिसाब से तो फायदा रहेगा ही। पर ये क्या लंबा कॉन्ट्रैक्ट है तो कंट्रीब्यूशन मार्जिन की बात करनी थोड़ी स्पेकुलेटिव रहेगी, मगर एक आप देखते हैं कि अमोनिया के प्राइसेस करीबन 700, 800, 900 डॉलर्स तक भी पहुंच गए थे।
जी हाँ,
तो ये जो वॉलेटिलिटी हमें इम्पैक्ट कर रही थी, आज that will be a part of our group. तो LNG से लेके अमोनिया में जो भी वॉलेटिलिटी रहेगी वो we will be able to protect ourselves from that, and that margin accretion will be for the group.
Okay. और ये सारा अमोनिया आप अपने प्रोडक्ट जो आगे बनते हैं उसके लिए इस्तेमाल करेंगे या फिर you are free to sell that as well? क्या उसके लिए भी एक मार्केट है?
अमोनिया के भी मार्केट अच्छी है, इंडस्ट्रियल अमोनिया की मार्केट भी काफी अच्छी है, मगर मेरे हिसाब से धीरे धीरे करके mostly we will consume it in house, downstream fertilizers, downstream industrial chemicals और डाउनस्ट्रीम माइनिंग केमिकल्स में।
ओके। मैं उस रिलीज में एक और चीज़ पढ़ रही थी कि आप शायद फर्दर डीकार्बनाइजेशन के लिए भी कुछ अपॉर्चुनिटीज ढूंढेंगे, आगे कुछ और पेटकेम फीड स्टॉक्स रहेंगे। ये किस तरह के प्रोडक्ट्स आगे आ सकते हैं, क्या कोलैबोरेटिव अपॉर्चुनिटीज रहेगी इक्विनोर के लिए गोइंग फॉरवर्ड?
तो हमारा करंटली जो अमोनिया प्लांट है उसी से हमने कार्बन फुटप्रिंट काफी कम कर दिया है। जो पहले हम इंपोर्ट करते थे और ओशन लाइनर से कार्बन की बढ़ोतरी होती थी, JNPT से तलोजा लेके आते थे, वो भी ह्यूमन कंजम्पशन लेवल पे जो कार्बन की एडिशन होती थी वो अभी सब कम हो जाएगी, because अभी हमने प्लांट हमारे करंट कॉम्प्लेक्स के सामने ही लगा दिया है।
जी हाँ।
आने वाले दिनों में इक्विनोर, क्योंकि उनके पास काफी स्ट्रेंथ है, हम सोच रहे हैं कि जो अभी भी जो कार्बन निकलेगा, CO2 निकलेगा हमारे अमोनिया प्लांट से, तो उसकी कैसे हम अच्छी यूज कर सकें। तो धीरे धीरे करके from grey ammonia we will move to blue ammonia.
Okay.
और इक्विनोर के पास बहुत ही अच्छी कॉम्पिटेंसी है एनहेंस ऑयल रिकवरी के लिए। तो क्या है कि ONGC के वगैरह के जो ऑयल फील्ड्स है, जो उन्होंने सब जितना ऑयल निकल सकता है वो निकाल दिया है, फिर भी थोड़ा रह गया है, उसमें CO2 डाल के वो ऑयल रिकवर कर सकते हैं, एनहेंस ऑयल रिकवरी कहते हैं।
Okay.
तो ग्लोबली ये बड़ी अच्छी सिस्टम चलती है क्योंकि एट लोएस्ट कॉस्ट दोनों को फायदा हो जाता है कि ऑयल भी मिल जाता है और हमें जो CO2 use होगा उससे हम मूव करेंगे from grey ammonia to blue ammonia.
Okay. Sir, considering आप इस तरह के लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट में उतर रहे हैं, खुद का अमोनिया प्रोड्यूस करना चाह रहे हैं, you must be getting some feelers कि उतनी डिमांड है आपके प्रोडक्ट्स की जो आप बनाएंगे। Of course it's a chain of various chemical including fertilizer. इस समय डिमांड एनवायरनमेंट की ताज़ा तस्वीर अगर हमें बता सकें, क्योंकि चाइना से बहुत छन छन के बहुत अलग अलग खबरें आती हैं। करंट एनवायरनमेंट क्या है भारत में का, और if at all अगर आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो उसका भी।
हमारा क्या हुआ है कि तीनों जो प्रोडक्ट लाइन है बड़ी अच्छी तरह से इंडिया ग्रोथ स्टोरी से लिंक हो गई है। जैसे इंडिया ग्रो होगा तो इंडिया को पावर के लिए कोल चाहिए, ग्रोथ के लिए सीमेंट लाइमस्टोन चाहिए, रोड्स ब्रिजेस बनाने के लिए अलग अलग चीज चाहिए, मेटल्स मिनरल्स चाहिए। सबके लिए हमारे जो technical ammonium nitrate mining chemical की जो प्रोडक्ट लाइन है वो बड़ी अच्छी तरह से अलाइन हो गई है। जैसे जैसे इंडिया ग्रो होगा we will be getting a positive tailwind. Same way fertilizer में अगर देखा जाए तो एज इंडिया के मिड इनकम ग्रुप ग्रो हो रही है तो movement is happening from basic grains to fruits and vegetables. तो हमारे जो स्पेशलाइज्ड फर्टिलाइजर है वो सब हॉर्टिकल्चर के लिए बहुत ही अच्छे हैं और that is also very beautifully aligned with the India growth story. तो उससे क्या हो रहा है कि बड़ी अच्छी टेलविंड मिल रही है हमारे पूरे सब प्रोडक्ट लाइंस को सिंपल इंडिया ग्रोथ स्टोरी से ही।
ओके।
और बाकी एक्सपोर्ट का भी तो पोटेंशियल है, मगर इंडिया डिमांड बहुत ही अच्छी है और as India is among the world's top most growing country, तो we are very well placed.
Okay, तो ये इस ग्रोथ स्टोरी में फिर आपका भी एक बड़ा योगदान रहेगा, भूमिका रहेगी। सो मैं आपसे थर्ड क्वार्टर के नंबर्स फिर पूछना चाहूंगी, कंसिडरिंग इस पर्टिकुलर क्वार्टर में हमने देखा ऑपरेशनली कमजोरी थी, प्रॉफिटेबिलिटी, रेवेन्यू सब दबाव में था, कोई खास वजह? Do we see a turn around in the coming quarters? क्योंकि ज्यादातर केमिकल कंपनियों ने इंडिकेट किया H2 तक शायद पेन रह सकता है, आपके लिए क्या सिचुएशन है?
हम जैसे देखते हैं कि क्या हुआ था कि ये क्वार्टर का कंपैरिजन हम कर रहे हैं पिछले साल से, तो पिछले साल was our historic best, that is a little bit of an odd comparison, but अगर हम पिछले 5 साल के एवरेज लेते हैं तो we are on a good wicket.
जी हाँ। Okay.
अब हुआ क्या है कि रशिया से काफी fertilizer grade ammonium nitrate import यहाँ पे इंडिया में डंप हो रहा था, इसीलिए कि रशिया के प्रोडक्ट को बाकी काफी कंट्रीजों ने सैंक्शन लगा दिया था। हमने गवर्नमेंट को अप्रोच किया है कि हमने और इंडस्ट्री में मिलके we have put some over 5000 crore of investment, क्योंकि कोल इंडिया को, कोल मिनिस्ट्री को ये चाहिए था कि कोल प्रोडक्शन बढ़े। हमने कहा कि एक साइड से हमने इतना इन्वेस्ट किया और दूसरी साइड से ये डंपिंग हो रहा है, तो government is very sympathetic to that issue. और इलेक्शन के बाद नए बजट में कह तो रहे हैं कि it will look at these tariff non tariff measures.
Okay.
दूसरी ये चीज है कि ग्लोबल फर्टिलाइजर रिक्वायरमेंट भी लास्ट ईयर कम थी। केमिकल्स में भी क्या हुआ था कि इंटरेस्ट रेट सब कंट्रीज बढ़ाए थे, यूएस भी बढ़ा रहा था,
जी हाँ, तो
थोड़ा डैम्पनिंग आया था ग्लोबल बिजनेसेस में, तो अभी वो भी प्लेटो हो गया। अभी भी वहां भी सोच रहे हैं कि इंटरेस्ट रेट अभी कम किया जाए। और काफी ओवर स्टॉकिंग हुआ था because of that post Covid heat. तो अभी भी
राइट, तो ये साइकिल कब टर्न होने के आसार है मेहता जी? कितने क्वार्टर लग सकते हैं?
हम देख रहे हैं कि आने वाले 1-2 क्वार्टर में it should even out.
Okay, तो वही Q2 तक होपफुली या Q1 के एंड तक स्थिति में इंप्रूवमेंट होती हुई दिखाई देगी। बहुत बहुत शुक्रिया शैलेश मेहता हमारे लिए समय निकालकर डिटेल में बताने के लिए। एक्विनार के साथ टाई अप के बेनिफिट्स और ऑफ कोर्स कब वो टर्न अराउंड देखने को मिलेगा। स्टॉक आपके सामने स्क्रीन पर 515 के आसपास कर रहा है कारोबार। चलिए लेंगे एक ब्रेक, ब्रेक के बाद शायद शिल्पा एक ट्रेड जोड़ेंगी, उनसे करेंगे बात।
बता दें कि मनी कंट्रोल पर दिए गए विचार Experts के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को मनी कंट्रोल की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।